Hi guys, welcome back to Aasaan YouTube channel. I hope you are doing well. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम good manner words in English सीखेंगे कि Good Manner Words क्या होते हैं इंग्लिश में। इसकी वीडियो मैंने पहले भी बनाई हुई है, तो आशा है आपने वो वीडियो जाके पहले भी देखी होगी। पहले भी 8 वीडियोस मैंने स्पोकन इंग्लिश की बनाई थी। अब दोबारा से इस सीरीज़ को चला रहा हूँ। इसकी एक वीडियो मैंने पहले भी बनाई हुई है जो English Spoken Video 1 के नाम से आपको मेरे चैनल AsaanHai पर मिल जाएगी। आज ये इसका सेकेंड पार्ट है। मैं इन वीडियोस के थ्रू आप लोगों तक बात को पहुंचाना चाहता हूं कि आप कैसे इंग्लिश बोलने की शुरुआत कर सकते हैं। आप फ्लुएंटली इंग्लिश नहीं बोल पाते हैं, बहुत अच्छा, मुझे पता है नहीं बोल पाते हैं, हर कोई नहीं बोल पाता है, पर स्टार्टिंग में आप जिन वर्ड्स की जानकारी आपके पास है उन वर्ड्स को तो एटलीस्ट आपको यूज़ करना ही चाहिए। पर क्या होता है, आप उन वर्ड्स का भी यूज़ नहीं करते हैं, तभी जो है उसकी आपको हैबिट नहीं बिल्ड हो पाती है। तो हैबिट को बिल्ड करने के लिए उन शब्दों का यूज़ ज़रूर कीजिए। तो ये पहले की वीडियोज़ में भी मैंने लगभग 50 के लगभग वर्ड बताए थे, बहुत छोटे छोटे, और इस वीडियो में भी लगभग 30 से 40 वर्ड मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। उसको मैं हिंदी में भी बताऊंगा और इंग्लिश में भी बताऊंगा। आपको लिखा हुआ सिर्फ इंग्लिश में मिलेगा, क्योंकि आपके दिमाग में जो पिक्चर है वो सिर्फ इंग्लिश में होनी चाहिए। हिंदी में सिर्फ आपको समझाने के लिए उसका कहाँ पर कैसे इस्तेमाल किया जाए इसके लिए सिर्फ हिंदी बता रहा हूँ। तो हिंदी पर ध्यान नहीं देना है, सिर्फ आपको इंग्लिश पर ध्यान देना है। तो चलिए हम उन शब्दों का अभ्यास शुरू करते हैं। जैसे कि पहला शब्द है मेरा welcome. जब कोई हमारे पास आता है या कहीं पर किसी का स्वागत करना हो तो इसके लिए हम welcome शब्द का यूज़ करते हैं। जैसे मैं कहता हूँ welcome to my Aasaan YouTube channel, इस तरह से मैं इसका इस्तेमाल करता हूँ। या आप यूज़ कर सकते हैं welcome to my kingdom, मेरे राज में आपका स्वागत है। इस प्लीज़ का इस्तेमाल किया जाता है कृपया के लिए या कृपा करके, और ये जो है अच्छा सेंस दिखाता है इंग्लिश में बोलने से पहले। यदि आप किसी को प्लीज़ लगा के बोलते हैं तो वो शब्द बहुत अच्छा माना जाता है। जैसे कि give me a glass of water, मुझे एक गिलास पानी दीजिए। यदि आप आगे प्लीज़ लगा देते हैं, please give me a glass of water, तो उससे शब्द जो है, शब्द का जो वजन है वो बढ़ जाता है, वो शब्द अच्छा लगता है। इसी तरह काइंडली, काइंडली शब्द होता है दयालुवश। दयालुवश का मतलब जो दयालु हो, जो दूसरों पर दया करना चाहता हो। काइंडली से ही काइंड बना हुआ है। जैसे आपने सेंटेंस सुना होगा, you are so kind person, आप बहुत दयालु व्यक्ति हैं। अगला वर्ड है मेरा thanks. जब आपको किसी को धन्यवाद कहना हो तो आप उसे thanks बोल सकते हैं। उसके बाद यदि आप उसको कहना चाहते हैं आपका धन्यवाद, तो उसके लिए आप thank you बोल सकते हैं। यदि आपको कहना है आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तो आप उसे कह सकते हैं thank you very much. इन तीनों का मतलब अलग अलग है, अलग अलग वर्ड हम अलग अलग जगहों पर इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे वो मैं आपको बता चुका हूँ। आपको लख लख बधाई, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपने तो भाई मेरा काम कर दिया। यदि ऐसा बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद उसको करना है तो आप उसे thanks a lot बोल सकते हैं, जो कि मैं अपनी हर वीडियो के लास्ट में बोलता हूँ, thanks a lot. उसके बाद यदि आपको खेद या अफसोस प्रकट करना हो तो आप सॉरी बोल सकते हैं। जैसे sorry to disturb you, sorry to interrupt you. तो इस तरह के आप सेंटेंसेस धीरे धीरे अपने डेली यूज़ में ला सकते हैं। जो मैं सेंटेंसेस आपको अलग से एग्जाम्पल में दे रहा हूँ, इस तरह के आप सेंटेंसेस बनाकर भी मेरे मेरे Facebook Page Aditya Mohan Thakur पर भेज सकते हैं, ताकि मुझे भी पता चले कि इस नाम का आदमी ये अभ्यास कर रहा है। तो अभ्यास करना बहुत ज़रूरी है। मेरा लक्ष्य सिर्फ आप लोगों को अभ्यास कराना है और मोटिवेट करना कि आप इंग्लिश सीखें, इंग्लिश बोलें, इंग्लिश जानें। इसके लिए इंग्लिश के डर को दूर ख़त्म करें। इसका अभ्यास कराने का, आपको मोटिवेट करने का मेरी वीडियोज़ का लक्ष्य है बस। अगला है मुझे क्षमा करें। यदि आप कहीं क्षमा मांगना चाहते हैं या किसी से आज्ञा मांगना चाहते हैं तो आप एक्सक्यूज़ मी का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक्सक्यूज़ मी, जैसे एक्सक्यूज़ मी का मतलब होता है जब आप किसी से क्षमा मांगते हैं या कोई जाने के लिए रास्ता मांगते हैं, जैसे बीच में कोई खड़ा है तो आप वहाँ से उसको हटाना चाहते हैं तो आप एक्सक्यूज़ मी बोल सकते हैं। या कई लोगों के बीच में बातचीत हो रही है, आप वहाँ से उठकर आना चाहते हैं तो एक्सक्यूज़ मी बोलकर वापस आ सकते हैं, एक्सक्यूज़ मी। अब इन शब्दों को मैं एक बार दोबारा से रिपीट करूंगा, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। अभी समझाना ज़्यादा ज़रूरी है, बोलना बाद में। तो क्या होता है जब हम सोचते हैं कि हम वीडियो को समझाएं या हम वीडियो का प्रोनाउंसिएशन बताएं, यदि प्रोनाउंसिएशन बताएंगे तो लोगों का उसका यूज़ पता नहीं चलेगा, और यदि यूज़ बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो इसलिए लोग वीडियो नहीं देखते हैं। पर मैं इस वीडियो में दोनों चीज़ें बता रहा हूँ, पहले सारे यूज़ बताऊँगा, उसके बाद दोबारा इनका प्रोनाउंसिएशन बताऊँगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखा कीजिए। मेरी वीडियो के लास्ट तक हर चीज़ें अलग अलग फॉर्मेट में होती हैं, अलग अलग चीज़ें होती हैं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। अब अगला है कोई बात नहीं। जैसे आप कहते हैं कोई बात नहीं, तो इसके लिए आप not mention या नो मेंशन कह सकते हैं। अब बड़ी खुशी से, आप यह काम बड़ी खुशी से कर सकते हैं या बड़े शौक से कर सकते हैं, इसके लिए आप विथ ग्रेट प्लेजर यूज़ कर सकते हैं। या आप कहना चाहते हैं नहीं मुझे ये चीज़ नहीं चाहिए, धन्यवाद आपका, तो आप इंग्लिश में नो thanks कह सकते हैं। ये शब्द आपको पता है पर इनका यूज़ नहीं करते हैं, ये सबसे बड़ी गलती है, इनका यूज़ कीजिए। आपके बाद, जैसे आप खाना खाता है कोई या कहता है चलो चलते हैं, तो यदि आप कहना चाहते हैं आपके बाद, मैं आपके बाद जाऊंगा, तो आप क्या कह सकते हैं, आफ्टर you. अगर आप कहना चाहते हैं आपकी बहुत बहुत मेहरबानी, तो आप कह सकते हैं वेरी काइंड ऑफ you, या कोई परवाह नहीं, मुझे कोई परवाह नहीं है, तो इसके लिए हम नेवर माइंड का यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे लोग बोलते हैं हैप्पी दिवाली या happy new year, happy Holi, तो उसकी जगह आप कहेंगे उसको भी, आपको भी हैप्पी दिवाली, तो इसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, सेम टू you. अब कृपया मुझे आज्ञा दीजिए, इसके लिए आप इस इंग्लिश में क्या इस्तेमाल करेंगे, प्लीज़ अलाउ मी। क्या कहेंगे, प्लीज़ अलाउ मी, कृपया मुझे आज्ञा दीजिए। अब इसी तरह से कुछ और सेंटेंसेस की हम बात कर लेते हैं जो थोड़े लंबे सेंटेंसेस हैं। जैसे अगर आप कहना चाहते हैं क्षमा कीजिए मुझे आने में देरी हो गई, क्षमा कीजिए मुझे आने में देरी हो गई, excuse me for being late, excuse me for being late, गलती से ऐसा हो गया, क्षमा कीजिए, क्षमा कीजिए गलती से ऐसा हो गया, it was by mistake, please excuse me. जितने भी सेंटेंसेस हैं यदि आप उनको बोलने से पहले प्लीज़ लगा लेते हैं तो उनको सभ्य माना जाता है। अब जैसे आप बोलना चाहते हैं आप थोड़ा खिसकेंगे, would you mind moving a bit, तो इस तरह से आप सेंटेंसेस बोल सकते हैं। इसे अपना ही समझे, it's all yours, it's all yours या फील एट होम here. तो इसी तरह से मेरी सभी वीडियोस देखिए, इसी तरह से बेसिक इंग्लिश से जुड़ी हुई चीज़ें हैं जो बहुत ही बेसिक लेवल पर होती हैं, ऐसी मेरी वीडियोस होती हैं। अब इन शब्दों को मैं सिर्फ इंग्लिश में बोलना हूँ तो इंग्लिश में बोलूँगा, उनका प्रोनाउंसिएशन देखें और उनको रिपीट करें। इसका यूज़ आप लोगों को पता होगा पहले से। Welcome, please, kindly, thanks, thank you, thank you very much, thanks a lot, sorry, excuse me, no mention, with great pleasure, no thanks, after you, very kind of you, never mind, same to you, please allow me, excuse me for being late, it was by mistake, please excuse me, would you mind moving a bit, it's all yours, feel at home here. तो इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे AsaanHai channel को सब्सक्राइब करें और यदि आपके कोई सजेशन है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर आदित्य मोहन ठाकुर नाम से फॉलो करना ना भूलें। Thanks a lot.